दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Cricket news. दोस्तों IPL 2021 के ऑक्शन को लेकर बीसीसीआई लगातार अपडेट देती जा रही है और अभी जो दोस्तों लेटेस्ट अपडेट्स निकल कर आ रही है उसके हिसाब से IPL 2021 का ऑक्शन हमें जनवरी या फिर फरवरी के महीने में होता हुआ दिखाई देने वाला है। और ऐसे में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीम rcb के बारे में। तो दोस्तों टीम rcb की तरफ से यह तीन बहुत ही बड़ी गुड न्यूज निकलकर सामने आ रही है।
दरअसल दोस्तों अभी rcb ने तीन बहुत ही खतरनाक खिलाड़ियों के नाम अनाउंस किए हैं, जिन पर की rcb इस बार IPL 2021 के ऑक्शन में काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च करने वाली है। और दोस्तों यहां rcb के क्रिकेट डायरेक्टर माइक हैसन ने भी इसके ऊपर एक बहुत ही बड़ा बयान दे दिया है। और दोस्तों इस वीडियो में हम आपको इन तीनों ही खिलाड़ियों के बारे में बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाली है rcb के फैंस के लिए। तो दोस्तों अगर आप भी हैं rcb के एक बड़े फैन और वेट कर रहे हैं IPL 2021 का, तो कर दीजिए हमारी वीडियो को एक लाइक और ipl जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से Cricket news को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना। बात करूं दोस्तों पहले बड़े खिलाड़ी की, तो दोस्तों ये निकल कर आ रहे हैं Metthew Wade. दरअसल दोस्तों जैसा कि आपने इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की सीरीज में देखा भी था कि Metthew Wade काफ़ी शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे और काफ़ी ज़्यादा बाउंड्री वो यहाँ लगा रहे थे। और दोस्तों आपने नोटिस भी किया ही होगा कि उनका स्ट्राइक रेट भी काफ़ी बेहतरीन था उस दौरान। और दोस्तों उनका फॉर्म भी फिलहाल काफ़ी शानदार चल रहा है। और इन सभी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए rcb के क्रिकेट डायरेक्टर माइक हैसन ने इसके ऊपर एक बहुत ही बड़ा बयान दिया है। दोस्तों उनका कहना है कि अगर इस साल Metthew Wade ऑक्शन में आ जाते हैं तो rcb को उन्हें जरूर परचेज कर लेना चाहिए। और दोस्तों यहाँ माइक हैसन ने अपना सजेशन देते हुए कहा कि यह बहुत ही शानदार खिलाड़ी हैं और इनके ऊपर rcb 8 से 10 करोड़ रुपए तक खर्च कर देगी तो कोई ज़्यादा नहीं रहेगा, क्योंकि ये एक बहुत ही शानदार खिलाड़ी हैं और जिस तरह से इनका फॉर्म फिलहाल चल रहा है उस हिसाब से ये rcb को बहुत ही बढ़िया शुरुआत दे सकते हैं IPL 2021 में। तो दोस्तों आप नीचे कमेंट करके बताइए कि Metthew Wade rcb के लिए ठीक रहेंगे कि नहीं, या फिर rcb को किसी दूसरे खिलाड़ी की ओर जाना चाहिए। नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बात करूं दोस्तों दूसरे बड़े खिलाड़ी की, तो दोस्तों ये निकल कर आ रहे हैं T Natarajan. और दोस्तों T Natarajan एक बहुत ही अच्छे बॉलर हैं और इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की सीरीज में आपने देखा भी होगा कि उन्होंने अपनी बॉलिंग से सभी को काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस भी किया है।
और दोस्तों T Natarajan में लगातार यॉर्कर मारने की कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है और इस साल दोस्तों यहाँ IPL 2020 में T Natarajan यहाँ हैदराबाद की टीम की तरफ से खेल रहे थे। और दोस्तों आपने देखा भी था कि एलिमिनेटर मुकाबले में उन्होंने ही मिस्टर 360 AB de Villiers को आउट करके मैच को एक बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट दे दिया था। और ऐसे ही इस बार उन्होंने इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की सीरीज़ में उन्होंने काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया था। और दोस्तों यहाँ rcb के क्रिकेट डायरेक्टर माइक हेसन ने उनके ऊपर एक बहुत ही बड़ा बयान दे दिया है। माइक हेसन का कहना है कि T Natarajan एक बहुत ही अच्छे गेंदबाज हैं और अगर वो टीम rcb में आ जाते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात होगी, लेकिन यहाँ इस बार सभी टीमें T Natarajan के पीछे होगी और इसीलिए यहाँ rcb उन पर ज़्यादा से ज़्यादा बीटिंग करेगी ताकि वो टीम rcb में आ जाएं। तो दोस्तों T Natarajan का rcb में आना ठीक रहेगा कि नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बात करूँ दोस्तों तीसरे और आखिरी सबसे बड़े खिलाड़ी की, तो दोस्तों ये निकल कर आ रहे हैं sreesanth. जी हाँ दोस्तों, आप लोग sreesanth को तो जानते ही होंगे, वो इंडिया के फास्ट बॉलर हैं और दोस्तों काफ़ी अच्छी बॉलिंग भी करते हैं। लेकिन दोस्तों पिछले कई सालों से अपने बैन की वजह से वो नहीं खेल रही हैं, लेकिन दोस्तों अब उन पर से बैन हट चुका है और वो इस साल IPL 2021 में हमें खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं। और दोस्तों यहाँ rcb के ओनर्स का ये कहना है कि अगर sreesanth इस बार IPL 2021 के ऑक्शन में आ जाते हैं तो टीम rcb की नज़र उन पर जरूर रहेगी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि टीम rcb उन पर 7 से 8 करोड़ रुपए तक खर्च करेगी और अगर इतने में वो rcb में आ जाते हैं तो ही rcb उनको अपनी टीम में इस साल शामिल करेगी। तो दोस्तों sreesanth का आना rcb के लिए ठीक रहेगा कि नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थी आज की ओवरऑल वीडियो। इस वीडियो में मैंने आपको आज की rcb से जुड़ी 3 बड़ी खबरों के बारे में बता दिया है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही हमारे चैनल Cricket news को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching.